सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार फ्यार नमस्कार मैं सीमा सागत का तुए आप सभी का देव भूमित्राखंट के पिठागर जिले के मुंचारी के खुप सुरत से से अंबीत का तुए आप लोग सब अच्छे होंगे और मैं विग्दमस्क हूँ तो दोस्तो नहीं दिन के नहीं सुरुआत के साथ आज आपके सामने फिट से अपना नया ब्लोग लिखे आ रही हूँ और दोस्तो व्लोगिंग की सुरुआत हो रही है दिन के धाए बज़े से जैसे के आप रोज मेरे व्लोग में मुंचारी का खुप सुरत सा नजारा ठिक चूँ तो दोस्तो आप देख सकते हैं मुंचारी का मौसम आजकल रोज ही ऐसा ही हो रहा है मौसम दिन के 12 बज़े से मौसम बादल वाला हो जा रहा है और बारिज भी आजकल लगातार होई रही है दिन में देख सकते हैं आसमान में पूरे बादल ही बादल देखने को मिल रहोंगे तो दगड़िय आजकल और ठन बहुत बढ़ चुके इतना ठन तो जारों में भी नहीं हो था जितना अभी हो रहा है और दोस्तों अभी भी हलका फूल का बुदाबादी हो रही हम आए हैं खेत में आप देख रहेंगे पीछे मम्मी और माही को देख रहें खेत खोद रहें खेत पे उस दिन करने का यहीं रिजन है कि अभी हम आलो आलो बोले और आपको भी दिखाना चाहते हैं तो इस वज़े से अभी में ब्लॉग स्टार्ट करें और और दोस्ता आप यह भी बोलेंगे कि खेत पर आते टाइम मेक अप क्या है तो दोस्तों मैं सुबह मार्केट गई थी इस चाहलें कि खेत पर आपको बहुत अच्छा है पतले लोगों को तो अतने आफद भी नहीं आती होगी हम तो मोटे वे तो हमें आफद आती है थोड़ा तो यहां पर है मम्मी कुछ कहना चाहेंगे आप कैसा लग राज खेत पापा के बिना काम करने में कैसा लग रहा आपको बहुत अच्छा है तो आपको यह दिखाते हैं यह रहा आलू के छोटा है इस वज़े से इतना ही है आलू तो आलू को काटके बोया जाता है तो मम्मी ने यहां पर आलू काट लिए हैं और आप यह देख सकते हैं आलू में बीज आ चुके हैं तो इसको काटके बोया जाग करके यहां पर को जला दिया था तो अभी फटा-फट खो देंगे उसके बाद जो यहां पर खाद है यानि कि प्वस्स है उसको हम फिर फैलाएंगे उसके बाद आलू बोएंगे ठीक चूँ माही थक चुके है तो अभी मेरी यहां थक चूकित सब्सक्राइब तो यहां बोएंब करें दोनों को बराबर थकान हो और दोनों को ज्यादा मेहवनगे ना करना पड़े इस वज़े से अभी माही थक चुकी है तो तो दोस्तों थोड़ा बहुत खोड़ते के बाद मैं ठक चुकी हूं और अभी फिर से माही ने कमांड पकड़ ली है कमानी बोलते हैं कमानी बोलते हैं कमांड पकड़ ली है तो अभी माही ने कुदाल पकड़ लिया माही खोड़ रही है और मैं ठोई दिर रेस्ट करती हूं ठीक चुकी मुझे मम्मी और माही को काम करें तो मुझे एक गाना याद आ गया क्योंकि अभी हम गल्स-गल्स काम कर रहे हैं तो इस व दोस्तों आलू तो कमी थे बीच के लिए इस वचेद भी थोड़ा कमी खोथना था और खेद खुद चुका है तो अभी यहां पर आपको दिखाती हूं मैं यह देखो मम्मी यहां पर खाद डाल लिए खेटों मैं क्योंकि खाद डालने से सबजी अच्छी होती है आप स्वीडियों कर दो आखेटों मा ही बगर मैं खोद रिया है लुटिए खेत खोदने के बाद रखेत में ़ाल डाल के टया है इशी math के लिए नाल ली बनाते हैं और उस नाली के अंदर आलो को बोया जाता है तो आपको दिखाते हैं इतने में पहन हैं हम्ने आ आलो यहां से रहaced यहां तक की वोना है हमने आलू को बता है आपको ने सकती बहुत सारी बंदर आते हैं और भी इतना भी ओıls जाए वी काफी है अपने खाने तो बनाने लग चुके है अलू के लिए आप दड़ेंगे पतले सी नालू को डाला जाता है और फिर इसको अच्छ眨 ठक दिया जाता है तोear आप माही तुम क्यों नहीं बना रहे हो तुम भी बनाओ यह देखो अब देख सकते हैं इस तरीके से नाली बनाया जाता है तो यहां पर माही और ममी दोनों लगे हुए हैं नाली बनने के बाद अभी नाली के बीच में आलू को इस तरीके से डाला जाता है उसके बाद इसको ओपर से ढख दिया जाता है तो अभी तो नहीं डाल लिया आलू तो दगड़ियों आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से डाल रहा है माही ने यहां नालों को ढखने की बारी है तो ममी यहां पर नाला भी ढख रही है मिठी से कुछ इस तरीके से ढखा जाता है कुछ घज कुछ अजगर जाता है हुआ हुआ है आलो बोने का काम भी निपट चुका है वैसे मेरे तो बोया नी ममी लोगी बोरे थे हैं में को आता भी निया जादा मैंने बस खोदें आलो बोरे तो अभी ममी बना लगा रहे हैं अभी किचन में चाय बनाने के लिए यह चाय बहुत ही अच्छा बनाते हैं इसलिए मैंने कहा तुमें बना लो ममी मुझे बोले थी और मैंने माही को लगा दिया काम तो माही अभी चाय लेके आए गया हमारे लिए किचन में चाय बनाने के लिए तो अभी काम निपटी चुका है पर चाय भी आ चुकी है अभी आपको में भार का मौसम दिखातू बिल्कुल ही चेंज हो गया मैंने आपको बोला था जब हम आलूप हो थे बुदाबाद भी हो रही थी बट अभी भार का मौसम बिल्कुल चेंज हो गया बारिस बहुत तेज होने लग चुकी है तो गरमा गरम चाय और भार में ठंडा ठंडा मौसम वह देखो दोस्तों बाहर का मौसम बारिस वाला हो गया है बारिस हो गया है है बारिस ही हो रही थी पेज बारिस हो रही है और मुम्मिन ने चुले पर आज भी जला दिया है तो मौसम भी ठंडा हो रहा है और चाय भी आज चुपे दो जाते हैं अंदर हो सेखते हैं आज